दोस्तों, बहुत सारे जो बिगनर फोटोग्राफर्स हैं हमेशा वो एक कंप्लेंट करते हैं कि जब भी वो अपने DSLR camera को यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो Nikon का हो या कैनन का हो, वहाँ पर वो जब भी ऑटो फोकस मोड में शूट कर रहे हैं, यानी कि ऑटो फोकस कर रहे हैं अपने किसी भी सब्जेक्ट को ट्रैक करने के लिए, तो वहाँ जो फोकस है वो थोड़ा सा ब्लर आता है, पिक्चर्स जो है टेक शार्प फोकस के साथ में कैप्चर नहीं होती हैं और बहुत सारे लोगों की ये प्रॉब्लम है। तो आज इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे इस प्रॉब्लम को, यानी कि फोकस की प्रॉब्लम को कैसे हम फिक्स कर सकते हैं। और जब भी आप अपने DSLR camera को यूज़ करेंगे, चाहे Nikon का हो या कैनन का, हमेशा आप एक करेक्ट फोकस नेल कर पाएंगे। तो इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिए। Welcome back to my channel friends, this is Maneesh Saxena, let's get started. Photography में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है दोस्तों फोकस। अगर हमें फोकस कंट्रोल करना नहीं आता तो हम कितने भी अच्छे कैमरा खरीद लें, कितने भी अच्छे लेंसेज यूज़ करें, हमारी जो पिक्चर्स हैं वो हमेशा थोड़ी सी सब स्टैंडर्ड नज़र आती हैं। और यही प्रॉब्लम जो है बहुत सारे बिगनर फोटोग्राफर्स को प्रॉब्लम होती है, क्योंकि वो ऑटो फोकस यूज़ कर रहे हैं, अच्छा कैमरा यूज़ कर रहे हैं, और जब उन्हें टेक्सचर फोटोज़ नहीं मिलती या जब वो फोकस करने की कोशिश करते हैं अपने सब्जेक्ट्स पे, तो वहाँ पर उन्हें हमेशा जो है थोड़ा सा ब्लरी इफेक्ट आता है, पिक्चर जो है वो थोड़ी शार्प नज़र नहीं आती। अब यहाँ पर जो प्रॉब्लम है असल में वो है दोस्तों आपकी टेक्निक की। तो आज उस टेक्निक को सीखने की कोशिश करेंगे ताकि अब के आज के बाद जब भी आप अपनी फ़ोटोज़ लेंगे तो आप देखेंगे कि पिक्चर्स आपको टेक शार्प मिलेगी। अब बिगनर ज़्यादातर करते क्या है कि वो लोग प्रोग्रामिंग ऑटो प्रोग्रामिंग मोड पे डाल देते हैं, ऑटो फोकस मोड पे डालते हैं और पिक्चर शूट करना शुरू करते हैं। किस तरह से मैं आपको एक नमूने के तौर पे यहाँ करके दिखा रहा हूँ। फिलहाल मैं DSLR use कर रहा हूँ Nikon का, लेकिन अगर आपके पास में कैनन का DSLR है तो भी टेक्निक यही रहेगी, तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारी टेक्निक। तो अब मान लीजिए अब यहाँ पर आप तीन लोग देख रहे हैं, ये एक येलो कलर में एक लड़की है, पीछे एक एक्शन फिगर है जो कि ब्राउन कलर का है, और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि एक और लड़की है जो कि ब्लैक पैंट और जो है या, या पिंक कलर का टॉप पहने हुए है। तो अब क्या होता है कि जब हम फोकस करते हैं तो हमने अपने प्रोग्रामिंग मोड पे डाला यानी कि ऑटो मोड पे, और फोकस भी जो है हमारा वो भी ऑटो फोकस है। तो जब हम फोकस करते हैं, मान लीजिए अब मुझे फोकस करना है यहाँ पे इस पीली वाली लड़की पे, तो मैं जब यहाँ फोकस करता हूँ दोस्तों, तो मैंने कर रहा हूँ पीली वाली लड़की पे फोकस, लेकिन जैसे ही मैंने पिक्चर खींचा तो आप देख रहे हैं कि फोकस जो है वो पीली वाली लड़की पे ना जाके फोकस यहाँ पर लॉक हो गया। तो अब यहाँ तो फोकस हमें मिला ही नहीं, लॉक कहाँ हुआ, पीछे वाली आ, पीछे वाले एक्शन फिगर पे जो ब्राउन कलर का है। चलिए मैं अब कोशिश करता हूँ एक और पिक्चर लेने की इस पीली वाली लड़की की। ये देखिए, तो अब आप देख रहे हैं यहाँ पर जो है पिक्चर हमारी लॉक हो गई है, यहाँ पर यहाँ पर फोकस हुआ ही नहीं। अब मैं एक और कोशिश करता हूँ लेने की पीली वाली लड़की को, तो देखते हैं पिक्चर हमें कैसी मिलती है। तो अब जाके आप देख पा रहे हो कि लड़की जो है ये फोकस में आई, यानी कि ऑलमोस्ट हमें तीन चार पिक्चर लग गई शूट करने के लिए, इसको फोकस में लाने के लिए। तो ये जो टेक्निक है दोस्तों एकदम रॉन्ग टेक्निक है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हुआ कि आपका जो कैमरा है वो ऑटो मोड पे है, फोकस है वो भी ऑटो फोकस है। तो यहाँ पर कैमरा जो है वो अपने आप डिसाइड कर रहा है कि उसे फोकस कहाँ करना है और वो रैंडमली फोकस करता है, कभी यहाँ फोकस करता है, कभी यहाँ और कभी यहाँ, जिसकी वजह से आपका कैमरा अच्छा होने के बावजूद, लेंस अच्छा होने के बावजूद आपकी जो पिक्चर्स हैं वो एक टेक शार्प नहीं आती हैं, फोकस आपका थोड़ा ब्लरी आता है। तो अब टेक्निक क्या है, सबसे पहले आपको अपना ऑटो प्रोग्रामिंग मोड को छोड़ना पड़ेगा, आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा यहाँ पे मैनुअल मोड। तो आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे मैंने अपना मैनुअल मोड यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। अब उसके बाद जो है आपको ऑटो फोकस में जाना है, यहाँ पर भी आपको ऑटो फोकस को हटा के अब आपको सेलेक्ट करना होगा यहाँ पर सिंगल शॉट, ऑटो फोकस हटाइए और सिंगल शॉट पे and A F S auto focus single के ऊपर आपको डालना है। यही सेम ऑप्शंस आपको कैनन में भी करने हैं, वहाँ पर भी सेम यही चीज़ होती है, बस थोड़ा नाम यहाँ वहाँ अलग होता है। तो अब हम दोबारा पिक्चर्स लेंगे तो अब आप देख रहे हैं कि मैंने यहाँ पर क्या किया है कि अपने आप को मैनुअल मोड पे लेकर गया हूँ। अब मैं जब फोकस कर रहा हूँ यहाँ पे, तो अब मैं अपने सब्जेक्ट को किस तरह से फोकस करूँगा उसके लिए भी हमें एक छोटी सी चीज़ का ध्यान रखना है। वो है दोस्तों यहाँ पर देखिए इन्फो बटन, या आपके यहाँ पे जो भी बटन होगा Canon Nikon में उसका ध्यान रखिए। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं काफ़ी सारे फोकस पॉइंट्स हैं। तो मैं फ़िलहाल अभी शूट कर रहा हूँ सेंट्रल फोकस पॉइंट पे, यानी कि मुझे इसको शूट करना है, टेक शार्प लेना है, तो मैंने बीच में रखा है सेंट्रल, देखिए इस तरह से ये रखा है मैंने सेंट्रल फोकस पॉइंट, और इससे मैंने यहाँ से अभी अपना कैमरा कर दिया है लॉक। अब मैं लूँगा पिक्चर यहाँ पे देखिए इस तरह से, ये पीली वाली गाउन में जो लड़की है इसका, तो आप देख रहे हैं कि बराबर से जो है लड़की फोकस में आई है और बाकी के दोनों सब्जेक्ट हमारे आउट ऑफ फोकस हुए हैं। अब मान लीजिए मुझे इसका लेना है पीछे वाले लड़के का, यानी कि ब्राउन ड्रेस वाला एक्शन फिगर है उसका, तो मुझे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे मुझे वापस जाना है, पीछे इन्फो बटन को प्रेस करना है। यहाँ से मैंने थोड़ा सा हिलाया, राइट हैंड साइड में गया और अब मैंने फोकस को यहाँ पे लॉक किया इस तरह से देखिए, और अब मेरा जो फोकस है सीधा जा गया है पीछे ब्राउन वाले एक्शन फिगर पे, और मैंने ठीक जो जहाँ मुझे फोकस चाहिए था मुझे वहाँ पर एग्जैक्ट फोकस मिला। ठीक है, अब इसी तरह से मुझे इसको शॉर्ट में लेना है, यानी कि फोकस के अंदर पूरा। तो अब मैं क्या करूँगा, वापस इन्फो बटन पे जाऊँगा और यहाँ पे मैंने वापस अपना फोकस को जो है शिफ्ट किया है थोड़ा सा और राइट हैंड साइड में देखिए इस तरह से, और अब मेरा फोकस है बिल्कुल ब्लैक जो इसने ट्राउज़र पहना है और पिंक कलर का टॉप। तो अब देख रहे हैं कि फोकस वहाँ पर अब अच्छे से हमारा लॉक हुआ है। सो यहाँ पर अब हमने अपने कंट्रोल यानी कि फोकस पॉइंट्स को हमने खुद कंट्रोल किया, हमें फोकस कहाँ चाहिए। तो आपको ये जो इन्फो बटन है इसे बहुत ध्यान से यूज़ करना है कि आपको लेफ़्ट में जाना है कि राइट में जाना है, आपको ऊपर लेना है कि फोकस पॉइंट को नीचे लेना है। जहाँ भी आपको फोकस करना है आप इन फोकस पॉइंट्स को यूज़ करिए और हमेशा आप जो है एक टेक फोकस यानी कि शार्प फोकस और सही जगह पे फोकस को नेल कर पाएंगे। तो ये एक छोटी सी टेक्निक है दोस्तों, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिर्फ थोड़ी सी समझदारी से प्रैक्टिस करके आपको काम लेना है। उम्मीद है आज के इस वीडियो से आपको ये समझ में आएगा कि किस तरह से हमें ठीक तरीके से फोकस पॉइंट्स को कंट्रोल करके एक सही फोकस को नेल करना है। अगर ये वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो जल्दी से कर दो इसे लाइक, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब, क्योंकि जब आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो दिल को लगता है बहुत ही अच्छा। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलता है फिर नए वीडियो के साथ। Thanks for watching.